हेलो फैमिली, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? Friends, आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और ये वीडियो हर प्रेग्नेंट महिला को देखना पड़ेगा, क्योंकि आज मैं बात करने वाली हूँ आपके बच्चे के दिमाग के विकास के बारे में। आज मैं आपको ऐसे आपके तीन काम बताने वाली हूँ जो अगर आप करती हैं तो गर्भ में बच्चे के दिमाग का विकास कम रह जाता है, बच्चे का दिमाग का विकास पूरे तरीके से नहीं हो पाता है। तो ये तो कोई नहीं चाहता ना, तो जान लीजिए वो ऐसी कौन सी गलतियां हैं, कौन से काम है जो आप अपनी pregnancy में करती हैं और बच्चे के दिमाग के विकास पर असर पड़ता है। सो Friends, video आप सबके लिए हेल्पफुल है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा। और चैनल को अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, पास में जो घंटे है उसको भी दबा लीजिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि Friends, जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तो क्या होता है कि हमारे मन में, मतलब जब बेबी आएगा बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा, बहुत मैं उसको पढ़ाऊंगी, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनाऊंगी और आगे जाके वो बहुत बड़ा ऑफिसर बनेगा। मतलब जो भी हो, चाहे बेबी गर्ल या बेबी बॉय, तो ऐसे सपने देखना हर माँ शुरू कर देती है। तो ये सपने देखने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन उन सपनों को साकार करने के लिए जो मेन चीज होती है वो होती है बच्चे के दिमाग का विकास। अब कुछ आप ऐसी गलतियां अगर pregnancy में कर जाएंगे जिससे गर्भ में बच्चे का दिमाग पूरे तरीके से विकसित नहीं हो पाएगा, तो फिर आगे जाके प्रॉब्लम्स आती हैं। तो सबसे पहला काम है कि आपको पूरी pregnancy एक्टिव रहना है। अब आप सोच रही होंगे कि एक्टिव और गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास से क्या मतलब है। मतलब है फ्रेंड, आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, फिर भी आप बिस्तर पर पड़े रहते हैं। अब बिस्तर पर पड़े पड़े क्या होता है ना, तो आपका माइंड वर्क करता है, सोते रहेंगे, बेवजह रेस्ट करेंगे जब आपकी pregnancy में कोई दिक्कत ही नहीं है। क्योंकि कई महिलाएं क्या होती हैं कि अपनी pregnancy में अपने आप को बीमार जैसा समझने लगती हैं कि मैं तो बीमार हूँ, मैं तो रेस्ट की मुझे ज़रूरत है। तो Friends, pregnancy में आपकी बॉडी बेवजह रेस्ट नहीं मांगती है। रेस्ट अपनी जगह है, रेस्ट की टाइमिंग अपनी जगह है, लेकिन अगर आप अपनी pregnancy में एक्टिव रहती हैं, घर के जो छोटे मोटे काम हैं वो करती रहती हैं, आप थोड़े मोड़े एक्सरसाइज, वॉकिंग वगैरह करती रहती हैं, इससे गर्भ में बच्चे का विकास तो अच्छे से होता ही है, साथ में बच्चे का दिमाग का विकास भी बहुत अच्छे तरीके से होता है। बस ध्यान दें, कोई भी हैवी वर्क आपको नहीं करना है, सामान नहीं उठाना है, जो आपसे ना हो सके काम वो नहीं करना है। जिन कामों में आप कंफर्टेबल हैं, घर के छोटे मोटे काम हुए, आप वॉकिंग वॉकिंग वगैरह है वो आप कर सकते हैं। और पूरे दिन भर में दो घंटे का रेस्ट भी आपको जरूर करना चाहिए, क्योंकि pregnancy में एक टाइम पर रेस्ट भी जरूरी है और एक तरफ आपका एक्टिव रहना भी जरूरी है। इसलिए अपने गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास के लिए आप पूरी pregnancy अगर आपकी नॉर्मल है तो आप एक्टिव जरूर रहें, ठीक है। बेवजह आराम ना करें, आराम का टाइम एक अलग सेट रखें और अपने जो छोटे मोटे काम है वो करते रहें।
ठीक है, ये तो हुई पहली चीज। दूसरी चीज है आपका स्ट्रेस। अब आपने तो सुना ही होगा और इस चीज पर काफी ज्यादा रिसर्च भी हुए हैं कि जो महिलाएं pregnancy में बहुत ज्यादा टेंशन में रहती हैं, बात-बात पे मुंह फुलाकर बैठ जाती हैं, मतलब गुस्सा हो जाती हैं, रोती रहती हैं किन्हीं बातों को लेके, जैसे कि लाइफ में टेंशन्स हैं, कोई ऐसा धरती पे पर्सन नहीं है जिसकी लाइफ में टेंशन ना हो, सबकी लाइफ में टेंशन है, लेकिन उन टेंशन को 9 महीने साइड में रख के आपको अपने बच्चे के विकास पर ध्यान देना चाहिए। जैसे कि रिसर्च में बताया गया है कि जो गर्भवती महिलाएं pregnancy में टेंशन लेती हैं उनका सीधा असर गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास पर भी पड़ता है। जब आप रोती हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन में रहती हैं, तो बच्चा भी गर्भ में वैसे ही फील करता है, क्योंकि आपके इमोशन और बच्चे के इमोशन एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। तो जैसा आप फील करती हैं तो बच्चा भी वैसे ही फील करता है। इसीलिए अपने गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास के लिए आपको pregnancy में बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए। जो भी टेंशन है, स्ट्रेस है, उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करनी चाहिए, अपनी फैमिली से शेयर करना चाहिए। आपको नहीं अपने ऊपर सारा बर्डन लेके बैठना चाहिए। 9 महीने तो इन चीज़ों से दूर रहें कम से कम बच्चे के सही विकास के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब ऐसा आप नहीं करेंगे। इसके बाद तीसरी चीज जो गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास में मैटर करती है वो है आपकी डाइट। जैसे कि फ्रेंड्स, कुछ महिलाएं होती हैं जो अपनी पसंद का खाना खाती हैं, वो ये नहीं सोचती हैं हेल्दी चीजें हैं उनको खाना भी pregnancy में जरूरी है। Pregnancy में क्या होता है, स्टार्टिंग के 3 मंथ में मॉर्निंग सिकनेस की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है प्रेग्नेंट लेडी को, तो कुछ भी खाते हैं तो उल्टी वगैरह हो जाती है। फिर वो एक अपना टेस्ट डिसाइड कर लेती है कि मुझे ये टेस्ट अच्छा लगता है तो मैं तो यही खाऊंगी। तो आप खुद तो अपनी pregnancy को हार्म कर ही रही हैं, साथ में गर्भ में बच्चे को भी बिगाड़ रही हैं, उसकी आदतें भी आप बिगाड़ रही हैं। क्योंकि जैसे आपको पता है कि बच्चा एमनियोटिक फ्लूइड में रहता है, उसके जरिए जो आप खाती हैं बच्चा उस चीज का टेस्ट भी चखता है, क्योंकि बच्चे की ट्रेनिंग पेट से ही स्टार्ट हो जाती है। जैसा आप खाती हैं बच्चे को भी फिर वही पसंद आता है। फिर आप बाद में बच्चे को मार पीट के हेल्दी चीजें खिलाएंगे, क्या वो खाएगा? नहीं खाएगा, क्योंकि बिगाड़ा तो आपने ही है। जब pregnancy में ही आपने हेल्दी चीजें नहीं खाई हैं तो आपका बच्चा कैसे खाएगा? फिर बच्चे को भी वही टेस्ट लग जाएगा जो आपने अपनी pregnancy में खाया है। अब एक हेल्दी डाइट pregnancy में गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास के लिए भी जरूरी होती है। जैसे कि कुछ चीजें हैं जो गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास को तेज करती हैं, इसलिए अपनी pregnancy में उन्हीं चीजों को खाएं जो आगे चल के आप अपने बच्चे को भी खिला पाएं। ठीक है, अगर आप कुछ ऐसी उल्टी सीधी चीजें खाएंगी, फास्ट फूड वगैरह अनहेल्दी चीजें खाएंगी, तो बच्चा भी फिर वही खाएगा। बच्चे को बिगाड़े नहीं अपनी आदतों की वजह से। इसीलिए कोशिश करें बच्चे को हेल्दी चीजों की हैबिट आप डालें। अगर आप pregnancy में हेल्दी चीजें खाएंगे तो आपका बच्चा भी जन्म लेने के बाद, बड़ा होने के बाद हेल्दी चीजें ही पसंद करेगा। गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास के लिए आपको अपनी pregnancy में हेल्दी चीजें ही खानी है। आप चाहती हैं ना कि घर में बच्चा आपका बुद्धिमान बने, तेजस्वी बने, चाणक्य की तरह बुद्धि हो, तो आप अपनी pregnancy में सिर्फ और सिर्फ हेल्दी चीजों का ही सेवन करें। सो Friends, ऐसे ये तीन रीजन मैंने आपको बताए जिनका असर सीधा गर्भ में बच्चे के दिमाग के विकास पर पड़ता है। इसलिए आप इन तीन कामों को अपने तुरंत सुधार लीजिए, तुरंत इन आदतों को बदल लीजिए। चलिए Friends, aaj ke is video में इतना ही। मिलते हैं आप सबसे अगले video में। अपना ध्यान रखिए और इसी तरीके से देखते रहिए Reshu's Vlogs YouTube channel. Bye bye, thank you.